हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ कि आप मिट्टी के दिए को किस तरह से अपने हाथों से सजा सकते हैं इस दिवाली पर। आपको महँगे दिए लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो चलिए हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने मिट्टी का बड़ा वाला दिया ले लिया है। अब मैं इसको पिंक कलर से कलर कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक्रेलिक कलर का यूज़ किया है। तो मैंने रेड और वाइट कलर को मिक्स करके मैंने ये कलर बनाया है। आप किसी भी कलर का पेंट कर सकते हैं दिए पे, जो भी आपको पसंद हो। तो दिए के आगे और पीछे मैं इसी तरह से पेंट कर दूँगी। और गाइज़ ये जो पेंट है बहुत ही इजीली सूख भी जाता है दिए पे, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेगा। तो आज मैं यहाँ पर आपको बड़े वाले दिए को डेकोरेट करके दिखा रही हूँ। आप इसी तरह से छोटे दिए भी डेकोरेट कर सकते हैं। तो मैं दिए के बैक साइड पे भी मैं अच्छे से ये कलर लगा दूँगी। और इस कलर को लगाने के बाद में आपको बस दो मिनट के लिए इसको सूखने के लिए छोड़ देना है। बहुत ही जल्दी सूख जाता है। तो आप देख सकते हैं कि मैं जो इसका रखने वाला जो पार्ट है मैं वहाँ पे बिल्कुल भी कलर नहीं लगा रही हूँ। तो मेरा जो दिया है वो सूख गया है। अब मैं ले रही हूँ ग्रीन एक्रेलिक कलर, जिससे मैं लीफ बनाऊँगी, जैसे कि आप देख सकते हैं वीडियो में। बहुत ही इजीली बन जाएंगी। तो आप अपने दिए के अकॉर्डिंग लीफ बना लीजिए, पत्तियाँ। और गाइस आप देखेंगे कि इतना प्यारा दिया लगे लगने वाला है आपका इस दिवाली पर। मार्केट में बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव आते हैं, बहुत महंगे महंगे दिए आते हैं जो हमें डेकोरेट दिए जो मिलते हैं बहुत ही सुंदर से लगते हैं। अब इसके जो एजेस हैं मैं उस पर रेड कलर कर दूँगी। अब इसके बाद में जो हमने पत्तियाँ हमने अंदर की साइड में बनाई थी वही मैं सेम थोड़े थोड़े गैप में मैं बाहर की साइड में बना रही हूँ। गाइज़ मेरी तबीयत ठीक नहीं है, हो सकता है कि शायद आपको मेरी वॉइस अच्छे से ना समझ में आ पाए। तो मैंने इसके बैक साइड में भी मैंने सारी पत्तियाँ बना ली हैं थोड़े थोड़े से गैप में। तब तक हमारा अंदर वाला जो कलर था वो सूख गया। अब इसके बाद में मैं येलो कलर लेकर और मैं जहाँ पर गैप है हमारी हरी पत्तियों के बीच में, मैं वहाँ पर येलो कलर से पत्तियाँ बना रही हूँ।
तो यहाँ पर मैंने सारी पत्तियाँ बना ली हैं और इसके बाद में वाइट एक्रेलिक पेंट से मैं येलो कलर की पत्तियों को शेड दे रही हूँ। फूल पत्ती बनाना तो सभी जानते हैं क्योंकि हमने बचपन में बहुत ही अच्छे से ड्राइंग की हुई होती है। अब इसके सेंटर में मैं ब्लैक पेंट से गोला बनाऊंगी और जो हमारी ग्रीन कलर की पत्तियां हैं मैं उनको आउटलाइन उनको आउटलाइन करूंगी ग्री सॉरी ब्लैक कलर से। अब इसके बाद में जो हमने बीच में गोला बनाया था मैं उसके ऊपर वाइट कलर से आउटलाइन करूंगी और मैं कुछ इस तरह से दो गोले और बनाऊंगी, जिससे कि हमारा जो बीच में फूल बनाया है वो हमारा खाली खाली सा ना लगे और देखने में भी अच्छा लगे। अब इसके बाद में जो किनारे हैं मैं उन पर डॉट लगा रही हूँ, तो मैं यहाँ पर वाइट और ब्लैक कलर के डॉट्स लगाऊंगी और अंदर को मैं कुछ ये राउंड शेप की मैं डिज़ाइन क्रिएट करूँगी। गाइस बहुत ही इजी है घर में दिए को डेकोरेट करना, हर कोई अफोर्ड नहीं कर पाता मार्केट वाले महंगे महंगे दिए, तो मैं तो इसी तरह से अपने घर में दिए को डेकोरेट कर लेती हूँ। आपकी अच्छी खासी क्रिएटिविटी भी हो जाती है और आपके जो दिए हैं वो भी बहुत ज़्यादा सुंदर लगने लगते हैं। तो मैं इनके बीच में भी ब्लैक कलर का डॉट लगा दूंगी जो हमने वाइट कलर का राउंड शेप में बनाया था। अब मैं जो हमारा रखने वाला जो पार्ट है दिए का वहाँ पर मैं रेड कलर कर रही हूँ और इसके बाद में मैं ब्लैक कलर से इसकी आउटलाइन करूँगी। आप चाहें तो इस स्टेप को स्किप भी कर सकते हैं। अब इसके बाद में जो हमने राउंड शेप में हमने अंदर की साइड में बनाए थे, सेम मैं वही राउंड शेप में थोड़ी थोड़ी दूरी पर मैं इनको बना रही हूँ बाहर की साइड में भी। और आप देखेंगे कि हमारा जो दिया है बहुत ही अच्छा लगने लगेगा। और पत्तियों के बीच में वाइट डॉट्स लगा रही हूँ। तो हमारा दिया बनकर रेडी हो गया है। तो गाइज़ इस दिवाली पर आप भी अपने घर को इस तरह से सुंदर सुंदर दिए बनाकर डेकोरेट कर कर अपने घर को अच्छे से डेकोरेट करें और मुझे बताएं कमेंट सेक्शन में कि मेरी वीडियो कैसी लगी। तो हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.